नमस्कार, न्यूज फ्लेस में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं आज की ताजा खबर की ओर। राजस्थान में विधानसभा चुनाव से पहले लगातार प्रवर्तन निदेशालय की ओर से कार्रवाई की जा रही है। खास तौर पर पेपर लीक मामले में ईडी का एक्शन लगातार देखने को मिल रहा है। पेपर लीक प्रकरण में सीकर के कलम इंस्टीट्यूट से जुड़े होने के संबंध में माना जा रहा है कि इस कार्रवाई को अंजाम दिया गया है। शुरुआती तौर पर नागौर जिले के डेगाना और डीडवाना में ईडी की टीम मौके पर पहुंची है। दोनों ही जगह कार्रवाई की जद में आए लोगों का संबंध पेपर लीक मामले में बताया जा रहा है। ईडी ने पेपर लीक की जांच शुरू करने के साथ ही प्रदेश में दबिश देकर सबूत खंगालने की कमाई जारी रखी है। मंगलवार सुबह से डीडवाना जिले के खारिया में आज प्रवर्तन निदेशालय की टीम की कार्रवाई जारी है। जानकारी के मुताबिक ईडी की टीम खारिया गांव के रहने वाले राहुल भाकर और सुरेंद्र भाकर के घर पर पहुंची है और पेपर लीक मामले से जुड़ी पूछताछ की जा रही है। कार्रवाई के दौरान सीआरपीएफ के जवानों ने घर के साथ आसपास के परिसर को भी घेर लिया है और मीडिया के साथ बाकी लोगों का भी प्रवेश बंद कर दिया गया है। सूत्रों के मुताबिक पिछले दिनों सीकर के एक कोचिंग संस्थान पर पेपर लीक मामले को लेकर ईडी की छापेमारी हुई थी और आज इस मामले को लेकर खारिया गांव में ईडी की टीम पहुंची है और राहुल भाकर और सुरेंद्र भाकर से टीम के अधिकारी मामले से जुड़ी पूछताछ कर रहे हैं।